हेलो दोस्तों, welcome to my channel. तो दोस्तों आज का blog हम सुबह से स्टार्ट कर रहे हैं। ये देखिए बच्चे लोग पढ़ रहा है, ये लोग का क्लास टेस्ट चल रहा है और इधर हम नाश्ता बना रहे हैं ये लोग के लिए, टिफ़िन में देना है और खा कर जाएगा। तो देखिए नाश्ता पराठा बन गया है, पराठा भुजिया दिए थे इस आज हम। और सभी लोग को भेजने के बाद यहाँ पर हम अचार बनाने बैठे हैं। तो ये देखिए हरी मिर्च को इस तरह से छोटा छोटा काट लिए हैं, अब बीच से चीरा लगा दिए हैं। तो ये सर्दी के लिए स्पेशल अचार बनने जा रहा है दोस्तों। ये है लहसुन, इसे भी पतला पतला काट लिए हैं थोड़ा सा। इतना ही सा का अचार हम नहीं बनाएंगे, आप सोच रहे होंगे इतना थोड़ा सा का अचार बनाएंगे, नहीं, लहसुन और है ये देखिए, और सारा लहसुन को भी हमको चॉप करना है। और इतना थोड़ा सा अदरक डाले हैं, आप ज़्यादा अदरक खाते हैं तो ज़्यादा डाल सकते हैं। ये हरी मिर्च है, ये इतनी तीखी नहीं है, हल्का तीखी है। तो इन सबको हम चॉपर में अभी चॉप करेंगे। तो ये है देखिए मेरा बजाज का इलेक्ट्रॉनिक चॉपर, बहुत ही काम की चीज़ है दोस्तों। और ये इन्वर्टर से भी चल सकता है और मतलब इतना इजी आपका किचन का काम हो जाएगा ना, बारीक जो काटना होता है सामान उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है, बहुत हेल्प करेगा आपको किचन में। तो देखिए इसी में हम अभी लहसुन वगैरह सारा चॉप करेंगे। ऐसे आप हैंड चॉपर से भी कर सकते हैं अगर आपके पास है तो, उसमें भी हो जाएगा अच्छे से। तो इसे सेट कर लेते हैं और इसमें हम लहसुन डाल देते हैं। देखिए एक बार में सारा हो जाएगा। और अदरक को भी हम थोड़ा छोटा छोटा काट लेंगे तो अच्छे से चॉप होगा, क्योंकि लहसुन छोटे साइज में है तो अदरक को भी उसी साइज में हम काट लेंगे और इसमें डालकर हम चॉप कर लेंगे सभी को। दोस्तों ये सर्दी में ना बहुत फ़ायदेमंद अचार है। लहसुन तो गर्मी करता ही है और इसमें थोड़ा मिर्च डाल दिए, अदरक डाल दिए, अदरक भी गर्मी करता है, तो बहुत ही टेस्टी अचार बनकर तैयार हुआ था दोस्तों। देखिए इस तरह से हम इसे बटन दबाएंगे और ये देखिए कितने अच्छे से ये घूम रहा है, आपको दिखाते हैं हम। देखिए अब बहुत अच्छे से बारीक चॉप हो गया था, हमें बारीक ही चाहिए था। ये देखिए इस तरह का चाहिए हमें। और इसे निकाल लेंगे और इसको निकालने के बाद हम इसमें मिर्च को भी डालकर चॉप कर लेंगे। सोचिए दोस्तों अगर चॉपर नहीं होता तो मिर्च को बारीक चॉप करना कितना मुश्किल काम था, हाथ भी जलने लगता है, पूरा मिर्ची मिर्ची हो जाता है हाथ। लेकिन हम इस चॉपर में डालकर फटाक से कर लेंगे, मतलब बहुत आसानी से कर लेंगे। ये देखिए अब इन सभी को करने के बाद सभी को हम मिक्स करना है दोस्तों। तो दोस्तों आप लोग मेरा blog कहाँ से देखते हैं प्लीज़ कमेंट करके बतलाइए। और आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें, आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। और देखिए दोस्तों इसमें ही हम जो लहसुन बारीक काटे थे थोड़ा सा कटा हुआ डालेंगे और मिर्च भी थोड़ा सा कटा हुआ डालेंगे, इसलिए हम इसे थोड़ा थोड़ा काट के रख लिए थे। ये बाद में मुंह में एक एक पीस आता है तो बहुत ही टेस्टी लगता है। अब इसमें हम दो बड़े चम्मच विनेगर डाल देंगे, सिरका डालेंगे। अचार में सिरका डालने से अचार जल्दी ख़राब नहीं होता है। और ये तो इंस्टेंट अचार है दोस्तों, झटपट बनाइए और खाइए। इसमें स्वाद के अनुसार थोड़ा नमक डाल दिए हैं, सभी को मिक्स करके आधे घंटे के लिए हम ढक के रख दिए हैं। इधर अचार के लिए हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम जीरा लिए हैं एक चम्मच और थोड़ा सा मेथी दाना डालेंगे दोस्तों। मेथी दाना थोड़ा सा ही डालिएगा, ज़्यादा डालने से कड़वा हो जाता है अचार। और इसमें दो चम्मच सौंफ डालेंगे। देखिए इधर प्लेट में आपको दिख रहा होगा, उसको भी एक जगह सब इकट्ठा कर लेंगे और इसको हम हल्का सा भून लेंगे। ये देखिए दो चम्मच ये सौंफ है, बारीक वाला सौंफ था ये। और इसमें दो तीन लाल मिर्च डालेंगे दोस्तों, हल्का सा कलर के लिए। ऐसे तो मिर्च तीखी है ही हल्का, आप इसके जगह पर चाहे तो काश्मीरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसी में हम थोड़ा हींग डाल देंगे, हींग भी भून जाएगा। और देखिए इन सबको निकाल के हम पाउडर बना लेंगे। बारीक पाउडर नहीं बनाना है दोस्तों, यहाँ पर आप पाउडर को थोड़ा मोटा ही दरदरा रखिएगा। अचार में दरदरा मसाला ही टेस्टी लगता है। तो ये देखिए आधा घंटा हो गया था। अब इसे हम वापस मिक्स करेंगे और इसमें हम पहले हल्दी पाउडर डालेंगे। अचार में थोड़ा हल्दी ज़्यादा करके लगता है दोस्तों। और इसी मसाले में जो मसाला हम पीसे थे उसमें हम एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दिए हैं और थोड़ा सा कलौंजी डालेंगे। ये सबसे अचार बहुत ही टेस्टी बनता है। और सभी मसाले को हम अचार में डाल देंगे। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पर हम थोड़ा चटपटा स्वाद लाने के लिए दोस्तों काला नमक थोड़ा सा डालेंगे, इससे बहुत ही चटपटा स्वाद आ जाएगा अचार में। और इन सभी को हम मिक्स कर लेते हैं पहले। और साथ ही यहाँ पर दोस्तों हम अचार के लिए ना तेल गर्म होने के लिए रख दिए थे। ये देखिए गर्म होकर तेल ठंडा हो गया है। आप गर्म तेल अचार में ना डालें, ठंडा तेल ही डालें, ठंडा करके डालें, तभी अचार अच्छा बनेगा। और अब इसे हम जार में भर लेते हैं। तो देखिए जार के चारों साइड हम तेल पहले फैला लिए हैं। जो तेल हम जलाए थे उसी तेल को फैला लिए हैं डाल के। इससे अचार जल्दी ख़राब नहीं होगा। और अचार हम इसमें डालकर एक दो दिन धूप में रखकर इसका मज़ा लेंगे। आप भी बनाइए और इसका लुत्फ़ उठाइए। इसके बाद दोस्तों आ देखिए शाम का वक्त हो गया और हम रेडी हो गए हैं। तो हम जा रहे हैं थोड़ा मार्केट दोस्तों, मंदिर जा रहे हैं।
ये देखिए, हेलमेट पहनना बहुत ज़रूरी है। और रांची में दोस्तों बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही थी। और ये बारह तारीख का blog है दोस्तों, बहुत लेट आप लोग के पास जा रहा है। इतना ठंड है ना कि कुछ करने का समय ही नहीं मिल पा रहा है। ये देखिए, शाम का वक्त है अभी, हम लोग आ गए हैं मंदिर के पास। इधर साइड में हम गाड़ी लगाए हैं। और देखिए आपको मंदिर दिखाते हैं। मंदिर का ज़्यादा blog नहीं हम ले पाए क्योंकि दोस्तों यहाँ पर blog वीडियो बनाना मना है। ये देखिए, अब मंदिर से हम आ गए हैं पूजा करके और यहाँ पर हमें सब्जी लेना था, बना हुआ सब्जी। तो ये है दावत रेस्टोरेंट, इसी से हम सब्जी ले लिए। देखिए ये सब्जी लेकर आए हैं। तो ये देखिए हम लोग अब घर पहुँच गए हैं। बच्चों लोग के लिए समोसा लाए थे, मोमोज लाए थे। तो देखिए घर पहुँचे हैं और सिया दरवाज़ा खोल रही है। शाम हो जाता है ना दोस्तों तो लॉक हो जाता है, ताला बंद हो जाता है गेट में। तब हम ऊपर चल दिए और ऊपर जाके दिखाते हैं। देखिए एक्साइटेड हो रहा होगा बच्चा <laughs> रोनी तो सिया क्या लाई है मम्मी, दौड़ के आ रही है। देखिए डिवाइड हो रहा है, एक तुम्हारा एक मेरा, एक तुम्हारा एक मेरा। इन दोनों खाएगा, मोमोज खाएगा अभी। और उछल भी रहा है। और ये देख दोस्तों देखिए यहाँ गिफ्ट का आदान प्रदान हो रहा है क्योंकि आज मेरा शादी का सालगिरह था दोस्तों, इसलिए हम मंदिर गए थे। और देखिए छोटा सा गिफ्ट हम भी इनको दे रहे हैं, फोटो खिंचवा रहे हैं। बहुत सादे ढंग से हम शादी का सालगिरह मनाए थे दोस्तों। बस यहाँ देखिए सब्जी ले आए थे, गर्मा गर्म पूड़ी तल दिए हैं और मिठाई भी ले आए थे। बस हो गया हम लोग का डिनर, रात का खाना हम लोग का यही हो गया। रोनित खा रहा है, इसके पापा खा रहे हैं। इसके बाद हम भी खा लेंगे गर्मा गर्म पूड़ी सब्जी, पनीर की सब्जी थी दोस्तों, पनीर मसाला था। और सिया पानी वगैरह सर्व कर रही है रोनित को। रोनित के हाथ में दर्द था दोस्तों, तो ये देखिए गिर गया था स्कूल में, इससे इसके हाथ में मोच आ गया है, तो वही गर्म थैले से सेक रहा है। और हम यहाँ पर खाने बैठ गए हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज का blog आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बतलाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।